hari mirch के अचार तो आपने कई बार बनाए होंगे, लेकिन क्या हो जाते हैं वक्त से पहले ही ये ख़राब हो जाते हैं। लेकिन आज मैं एक ऐसा तरीका बताने वाली हूँ जिससे आपकी hari mirch के अचार बिना धूप के भी 6 महीने आराम से चल जाएगी। कोई भी अचार को लंबे समय तक चलाने के लिए सबसे मेन पार्ट होता है तेल का। जी हाँ दोस्तों, सरसों के तेल या फिर कोई भी तेल में बना रहे हैं तो अच्छी तरह से ये डूबे हुए होने चाहिए, तो क्या हो जाते हैं लंबे समय तक चलते हैं। लेकिन अगर आप सरसों तेल या कोई भी तेल ज़्यादा डालना नहीं चाहते हैं तो ये रेसिपी में आप पूरा देखेंगे तो बहुत ही अच्छी तरीके से मैंने बताया है कि कम तेल में भी ये रेसिपी आपको लंबे समय तक कैसे चले। अब मैं वो जानकारी देने वाली हूँ। तो सबसे पहले आपको हरी मिर्च लेनी है। हरी मिर्च कहीं से सड़े गले नहीं होने चाहिए और धो के इसके जितने भी डंठल है सबको तोड़ लेने चाहिए। अब चलिए मैं मसाले निकाल लेती हूँ। तो मैंने 100 ग्राम हरी मिर्च का यूज किया है, तो इसमें मैंने 5 से 6 दाने डाले हैं काली मिर्च का, थोड़ा सा मैंने डाला है बहुत ही थोड़ा सा मेथी दाना, और 1 चम्मच मैंने भर के लिए हैं इसमें सौंफ, और 1 चम्मच मैंने डाल दिया है इसमें धनिया। ये देखिए आपको मात्रा आप देख सकते हैं 100 ग्राम के करीब मैं बता रही हूँ आपको। ये देखिए, और अच्छी तरह से इसे भून लेना है, लगातार आपको भूनना है, मिर्ची वगैरह कुछ भी नहीं डालना है। और अच्छी तरह से आपको आधा घंटा के लिए कम से कम इसे धूप में डाल देने हैं हरी मिर्च को। अगर नहीं है धूप तो आप पंखे के नीचे भी डाल सकते हैं। जितने भी एक्स्ट्रा पानी है सभी को सुखा लेने हैं। और चाकू भी रखे रहेंगे, जो चाकू से मैं कट कर रही हूँ वो भी सूखे हुए रहने चाहिए। और ये देखिए, ये साइज़ में आपको मिर्ची को कट कर लेना है, ना ज़्यादा मोटे मैंने कट किया है ना ज़्यादा पतले किया, आप अपने हिसाब से साइज़ भी आप डिपेंड कर सकते हैं। और ये जो मसाले मैंने अभी अच्छी तरह से तवे में भुने थे, हल्का सा भुना था, उसे मैंने दरदरा सा कूट लिया था। उसके बाद मैंने थोड़ा सा कलौंजी डाला है और थोड़ा सा मैंने डाल दिया है ये सरसों। ये देखिए सरसों पीसे वाले सरसों है, लाल और पीले वाले दोनों राई मैंने पीस लिए थे और 2 चम्मच के करीब मैंने डाल दिया है। और इसमें मैंने डाला थोड़ा सा हींग और स्वाद अनुसार नमक। नमक थोड़ा सा आपको ज़्यादा डालना है, और हल्दी पाउडर। और फिर मैंने डाला इसमें काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि ये तीखे नहीं होते हैं और बहुत अच्छा सा कलर भी आता है। और सभी चीज़ डालने के बाद आपको डाल देने हैं सरसों के तेल। सरसों तेल क्या हो जाते हैं, कई लोग गर्म करके डालते हैं, लेकिन अगर गर्म करके डालेंगे तो ये कलर जो होता है बाद में मिर्ची के अचार में वो बात नहीं आ पाती है। इसलिए जब भी आप डालें तेल वो ठंडे वाले ही डालें, डायरेक्ट कच्चा ही तेल डाल सकते हैं। अगर आपको थोड़ा सा तेल इसका ज़्यादा झागदार लगता है तो हल्का सा गर्म करके बहुत ही अच्छी तरह से ठंडा करना पड़ेगा, नहीं तो 1 से 2 दिन अगर धूप है तो धूप में डाल दीजिए, इसके जितने भी झाग है सरसों तेल के सारे ख़त्म हो जाएंगे। और ये देखिए बहुत ही कम तेल में ये अचार आपका बन के तैयार हो चुका है। और इससे भी अगर आपको कम तेल डालना है तो आप वो भी डाल सकते हैं। और इसे और भी टेस्टी बनाने के लिए मैं यूज कर रही हूँ इसमें नींबू के रस। ये देखिए 100 ग्राम मिर्ची में मैंने लगभग 2 नींबू के रस ऐड कर दिया ताकि इसमें अच्छा सा फ्लेवर आए, थोड़ा सा खटापन आए और ये बहुत ही टेस्टी आपकी अचार बन के तैयार हो जाएगी। अब चलिए इसे लंबे समय तक के लिए कैसे प्रिजर्व करें, अब मैं वो तरीका बताती हूँ। तो ये देखिए अचार की क्वालिटी देखिए, ये 2 दिन में ही आपके खाने के लिए बिल्कुल ही तैयार हो जाएगी। 2 दिन में ही आप इसे खा के एंजॉय कर सकते हैं और इसे जब भी मन हो आराम से ईजी तरीके से बना सकते हैं। और मैंने इसे बहुत सारी चने के अचार की रेसिपी और प्याज के अचार की रेसिपी और आम के अचार की रेसिपी, बहुत सारे मेरे चैनल में आपको अचार की रेसिपी हर एक वैरायटी के मिल जाएंगे। नींबू के अचार की रेसिपी आप जाके देख सकते हैं, अगर नहीं देखा है तो बहुत ही स्पेशल तरीके के मैंने बहुत सारे अचार डाले हैं। और ये देखिए मैंने डब्बे में भर लिया है और बहुत ही कम तेल मैंने यूज किया है इसमें। अब आपको क्या करना है, कैसे इसे 6 महीने तक आपको चलाना है, अब मैं वो तरीका बताती हूँ। तो इसे आपको 6 महीने तक फ्रिज में स्टोर करके रखना है।